हाय, मेरा नाम बिंटू है और आज मैं आपको सिखाऊंगा कि MySQL server को इंस्टॉल कैसे करते हैं। देखिए, आजकल खूब सारे database मैनेजमेंट सिस्टम्स पॉपुलर हैं। MySQL भी एक database मैनेजमेंट सिस्टम है जो बहुत पॉपुलर है। उनमें एक तो ओरेकल है, एक SQL server है माइक्रोसॉफ्ट का। तो सवाल ये उभरता है कि MySQL क्यों इतना पॉपुलर है, सारे मोस्टली वेब डेवलपर्स MySQL को ही क्यों प्रेफर करते हैं। देखो, फर्स्ट थिंग तो ये एक ईजी टू इंस्टॉल है। आज अपन देख भी लेंगे कि कैसे इजीली इंस्टॉल होता है, ज़्यादा कॉन्फ़िगरेशन सेटिंग नहीं करनी होती है और ये खुद ही ऑटो इंस्टॉल कर लेता है। जो इंपॉर्टेंट मसला है वो ये है कि ये ओपन सोर्स प्लेटफॉर्म है। ओपन सोर्स से क्या होता है कि काफ़ी डेवलपर्स जो कम्युनिटीज़ हैं वो इसके ऊपर रिसर्च करती रहती हैं, इसके ऊपर और मॉड्यूल्स ऐड करती रहती हैं आउट ऑफ इंटरेस्ट, किसी को कोई सैलरी नहीं मिलती है। और ऑब्वियसली जब वो ऐड करते रहते हैं फीचर्स तो ये एनहांस होता जाता है और आपको सपोर्ट भी मिलता है। जैसे कोई मान लीजिए कोई फॉल्ट आ भी गया, मान लीजिए आप कुछ रन कर रहे हैं और you find कि भाई ये एक मॉड्यूल से आउटपुट नहीं दे रहा है, तो इसकी डेवलपर कम्युनिटी आपके ब्लॉग पे अगर आप लिखेंगे कि भाई ये फॉल्ट है तो आपको कोई ना कोई सपोर्ट डेफिनेटली मिल जाएगा। तो सपोर्ट है, बहुत फास्टर है। ये जितने भी डी बी एम एस आजकल जो फेमस है आर डी बी एम एस, उनमें सबसे फास्ट है, कॉम्पेटेबल है, सारे ऑपरेटिंग सिस्टम पे अवेलेबल है। आपको विंडोज़ के लिए मिल जाएगा MySQL, मैक के लिए मिल जाएगा, लिनक्स के लिए मिल जाएगा, जितने भी आजकल पॉपुलर ओ एस हैं सबके लिए आपको MySQL का वर्जन अवेलेबल मिल जाएगा। इंटरनेट से फ्रीली डाउनलोड कर लो आप। सिक्योर है, आपका जो भी डेटा है वो ऑटोमेटिकली एनक्रिप्ट हो जाता है। तो अगर वो थ्रू नेट भी अगर डेटा जा रहा है इधर से उधर, एक एरिया से दूसरे एरिया में, तो कोई अगर उसको हैक भी करना चाहे तो एनक्रिप्टेड होगा, तो ऑब्वियसली वो सिक्योर है, कोई आराम से डिटेक्ट नहीं कर पाएगा कि एक्चुअल डेटा क्या था। इसमें जो डेवलपर्स जब डेवलप करते हैं वेबसाइट तो उनको स्टोर्ड प्रोसीजर्स, ट्रिगर्स वगैरह, कर्सर्स वगैरह, ऐसे कुछ मॉड्यूल्स की जरूरत पड़ती है जो प्रोग्रामिंग में, लूपिंग में हेल्प करते हैं, तो ये भी सपोर्ट करता है। कुल मिला के जो MySQL है ये एक डेवलपर के लिए फुल पैकेड यूनिट है, वो भी फ्री ऑफ चार्ज। अब बहुत पॉपुलर हो गया है और काफ़ी जने इसको यूज़ करते हैं। तो आज अपन देखते हैं कि इसको आज इंस्टॉल कैसे करते हैं। पहले तो आप इस साइट पे, इस यूआरएल पे जाएं और इसका लेटेस्ट वर्जन जो है उसको डाउनलोड करें। जो इस वक्त लेटेस्ट वर्जन है वो है 5.7.10। मैंने इसको डाउनलोड किया तो उसकी जो इंस्टॉलर फाइल है उसका एक्सटेंशन होता है डॉट एम एस आई। आप इसको इंस्टॉल करिए और जब आप इसको डबल क्लिक करेंगे तो उसका इंस्टॉलेशन इनिशिएट हो जाएगा। जब आप डबल क्लिक करेंगे तो जो पहली स्क्रीन आती है, जैसा कि यूजुअली सारे सॉफ्टवेयर में आती है, एक लाइसेंस एग्रीमेंट आता है कि भाई आपको यूज़ करने के लिए टर्म्स एंड कंडीशंस हैं, आप उसको पढ़ें और जब आप उसको एक्सेप्ट कर लेंगे और क्लिक करेंगे नेक्स्ट बटन पे तो आपका इंस्टॉलेशन शुरू हो जाएगा। ठीक है, जो नेक्स्ट स्क्रीन है वो ये पूछती है कि आप ये जो MySQL install कर रहे हैं उसका सेटअप टाइप आपको कैसा चाहिए। पाँच छः ऑप्शंस आएंगे कि एक आएगा डेवलपर डिफॉल्ट, एक आएगा सर्वर ओनली, एक क्लाइंट ओनली, फुल, कस्टम।
तो डेवलपर डिफॉल्ट जो है इसके तहत देख MySQL के अंदर खूब सारे प्रोडक्ट्स हैं, प्रोडक्ट्स यानी कंपोनेंट्स हैं, जैसे MySQL server, MySQL workbench, MySQL connectors वगैरह वगैरह, MySQL views। तो आप जब डेवलपर डिफॉल्ट पे क्लिक करके आगे बढ़ते हैं, इंस्टॉल करते हैं, तो एक डेवलपर के लिए जो जो प्रोडक्ट्स, जो जो कंपोनेंट्स की जरूरत पड़ती है वो ऑटोमेटिकली इंस्टॉल हो जाएंगे। अगर आप ये ऑप्शन लेते हैं सर्वर ओनली, तो सिर्फ सर्वर ही इंस्टॉल होगा, यानी Workbench इंस्टॉल नहीं होगा या कनेक्टर्स इंस्टॉल नहीं होंगे। अच्छा, मैं बार बार ये वर्ड आ रहा है Workbench, Workbench, तो मैं आपको बता दूं Workbench एक कंपोनेंट है या प्रोडक्ट है जो आपको गुई फैसिलिटी देता है। गुई फैसिलिटी यानी ग्राफिकल यूजर इंटरफेस फैसिलिटी देता है, जिसके तहत आप कोई भी database या टेबल विजुअली माउस की मदद से या जो भी मेन्यू टूल्स की मदद से उसको क्रिएट कर सकते हैं। आपको कोई कमांड याद करके लिखने की जरूरत नहीं है, ठीक है ना। तो सर्वर ओनली जब आप यूज़ करते हैं तो आपको ध्यान रखना पड़ेगा, आपको Workbench वगैरह बाकी इंस्टॉल नहीं होंगे, सिर्फ सर्वर इंस्टॉल होगा। तो अगर आपको database या टेबल्स क्रिएट करनी है तो आपको इसके कमांड विंडो में ही लिखनी पड़ेगी, तो आपको उसका सिंटेक्स कमांड्स का याद होना चाहिए, नहीं तो नहीं चलेगा। जब आप क्लाइंट ओनली करते हैं तो इसका मतलब सर्वर ऑटोमेटिकली कहीं पे इंस्टॉल्ड है और आप थ्रू क्लाइंट उस सर्वर से कनेक्ट करेंगे, भले वो लैन में हो या आपका इंटरनेट से हो। तो आपके पास जो होगा MySQL Workbench या ऐसे प्रोडक्ट्स ही इंस्टॉल होंगे जिसके तहत आप टेबल्स वगैरह बना सकते हैं, लेकिन सर्वर मैनेजमेंट जिसको अपन कहते हैं यूजर क्रिएट करना, परमिशन देना वगैरह वगैरह, वो काम नहीं कर पाएंगे। अगर आप फुल ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो MySQL पूरा का पूरा इंस्टॉल हो जाएगा। तो मैं फिर से बोलता हूँ, डेवलपर में तो डेवलपर के लिए एक जो प्रोडक्ट की जरूरत पड़ती है केवल वही इंस्टॉल होते हैं, लेकिन जब आप फुल ऑप्शन लेते हैं तो सारे ही प्रोडक्ट्स, पूरा का पूरा MySQL जो सर्वर है, MySQL जो पैकेज है पूरा with along its all products सारे इंस्टॉल हो जाएंगे। जब आप कस्टम ऑप्शन चुनते हैं तो यह आपको पूछेगा, आपको स्क्रीन देगा जिसमें कहेगा आप बताएं क्या क्या इंस्टॉल करना चाहते हैं, कौन कौन से कनेक्टर इंस्टॉल करना चाहते हैं, कौन कौन से व्यू इंस्टॉल करना चाहते हैं, क्या करना चाहते हैं, कौन सा क्लाइंट सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना चाहते हैं। तो अपन तो जो डिफॉल्ट ऑप्शन है, डिफॉल्ट डेवलपर डिफॉल्ट, वही सिलेक्ट करते हैं और नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे, ठीक है ना। जब मैं नेक्स्ट पर क्लिक करता हूं तो मेरे से पूछा जाएगा कि ये ये लिस्ट मतलब दिखाई जाएगी कि साहब आपने जो ऑप्शन लिया है उसके तहत ये ये सारे प्रोडक्ट्स MySQL के इंस्टॉल होंगे, जिसमें आप देखते हैं MySQL server भी है, MySQL Workbench भी है, MySQL notifier भी है, MySQL Excel के लिए है, विजुअल स्टूडियो के लिए MySQL MySQL है। तो सारे कनेक्टर्स वगैरह सब कुछ, सबकी लिस्ट आई, डॉक्यूमेंटेशन भी आ गया उसमें। तो ये कह रहा है कि साहब ये मैं इंस्टॉल करने जा रहा हूँ, तो आप अगर चाहें तो आप एग्जीक्यूट बटन क्लिक करके आप उसको एक मैसेज दे सकते हैं कि हाँ भाई शुरू करिए, वो सारे प्रोडक्ट्स को इंस्टॉल करना शुरू करें। अभी देखो सारे प्रोडक्ट्स का जो स्टेटस आ रहा है रेडी टू डाउनलोड, तो ये क्या करेगा, डाउनलोड भी करता जाएगा, आपको स्क्रीन पे लिखाएगा टेन परसेंट इलेवन परसेंट डाउनलोड होता जाएगा, फिर इंस्टॉल भी करता जाएगा। तो जब आपके ये जब इंस्टॉल हो जाएगा तो कंपोनेंट वो प्रोडक्ट के आगे लिखाएगा, उसका स्टेटस जो है रेडी टू डाउनलोड से चेंज होकर कंप्लीट होता जाएगा। तो जब सारे के सारे प्रोडक्ट्स का कंप्लीट स्टेटस हो जाएगा, इसका मतलब सारे के सारे प्रोडक्ट्स इंस्टॉल हो गया।
ठीक है, तो आप आगे ये जो कैंसिल है, कैंसिल जो बटन है ये चेंज होकर नेक्स्ट हो जाएगा जब सारे के सारे प्रोडक्ट्स इंस्टॉल हो जाएंगे। तो आप आराम से वेट करें, ये बहुत टाइम लेता है, तकरीबन पाँच से दस मिनट। इसे मैंने अभी आपको सीधा मशीन पर रन करके नहीं दिखा रहा हूँ, ये मैंने पावर पॉइंट में स्लाइड्स बना के इसलिए सिखा रहा हूँ क्योंकि ये क्या हो रहा है कि बहुत टाइम लेता है, तो वीडियो में आपको बहुत टाइम लगेगा समझने में कि क्या कर रहा है। जो नेक्स्ट स्क्रीन है एक फाइनल कहेगा कि साहब ऐसा है, आपके सैंपल्स और एग्जांपल्स और MySQL server ही दो चीज़ें हैं इन प्रोडक्ट्स में जिनको configure करना है। configure का मतलब कुछ ऑप्शंस, कुछ फीचर्स आपको यूज़र को बताने पड़ेंगे यूज़ करने के लिए। ठीक है, तो आप तो नेक्स्ट पे क्लिक कर दो, तो ये पहले आपका MySQL server को configure करेगा, उसके सैंपल्स एंड एग्जाम्पल्स जो इतना महत्वपूर्ण नहीं है हमारे लिए, हाँ, लेकिन स्टिल उसको भी configure करने की अनुमति मांगेगा। ठीक है, तो मैंने नेक्स्ट पे क्लिक कर दिया, तो ये ऐसी स्क्रीन देगा। ये आपसे पूछ रहा है कि आपको कॉन्फ़िगरेशन टाइप कैसा चाहिए, यानी ये जो कॉन्फ़िग टाइप है ये इसमें तीन चार ऑप्शन हैं, जैसे development machine, server machine, dedicated machine. आपको कैसा कॉन्फ़िगरेशन चाहिए सर्वर का? देखिए डेडिकेटेड मशीन का तो मतलब है कि भाई इस कंप्यूटर पे MySQL server के अलावा कुछ भी नहीं होगा, ना मैं कोई दूसरा सर्वर इंस्टॉल करूंगा, ना कोई एप्लीकेशन करूंगा, सिर्फ वो एक डेडिकेटेड मशीन है। तो यानी ये बड़ी बड़ी कंपनियों में जहाँ पे वर्कर्स होते हैं वो अपनी क्लाइंट मशीन से सर्वर से कनेक्ट होते हैं, तो सर्वर पे बहुत ज़्यादा लोड होता है, सारे वर्कर्स अपने एम्प्लॉयज़ जो होते हैं वो अपना सॉफ्टवेयर इससे रन करते हैं, तो डेडिकेटेड मशीन पे, उस मशीन पे MySQL server के अलावा कुछ नहीं होता है। और सर्वर मशीन पे MySQL भी रहेगा और उसके रिलेटेड जो सॉफ्टवेयर होते हैं वो भी रहेंगे, मतलब जो सर्वर से रिलेटेड होते हैं, यानी वो सिर्फ सर्वर नहीं होगा, उसके अलावा उससे रिलेटेड सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन भी रन होंगी। तो यानी ये जो डेडिकेटेड मशीन है तो उस पूरे कंप्यूटर की मशीन पूरी मेमोरी ले लेगा, यानी एक तरीके से ये सारे रिसोर्सेज यूज़ करेगा, सबसे ज़्यादा मेमोरी कंज्यूम करता है ये dedicated machine option. Server machine option थोड़ी कम, कम मेमोरी लेगा, कम रिसोर्स लेगा, इस ऑप्शन के अंदर बाकी एप्लीकेशन भी रन होंगी। और डेवलपमेंट मशीन का मतलब है कि सब भैया एक अकेला MySQL नहीं चलेगा, बाकी सर्वर्स भी मैं इंस्टॉल करता हूँ और उन सर्वर के रिलेटेड एप्लीकेशन भी डाउनलोड करता हूँ। तो ये एक डेवलपर मशीन है, मेरा जब दिल करेगा मैं एक सर्विस को बंद करके दूसरी सर्वर को ऑन कर दूंगा, IIS भी इंस्टॉल करूँगा, MySQL भी करूँगा, वगैरह वगैरह। तो यूजुअली डेवलपमेंट मशीन ही डिफॉल्ट होता है, क्योंकि ऑब्वियसली बड़ी कंपनी में तो डेडिकेटेड ही प्रेफर किया जाएगा। तो डेवलपमेंट मशीन जो है वो कम से कम मेमोरी इस्तेमाल करेगा MySQL के लिए, बाकी मेमोरी फ्री रखेगा बाकी सॉफ्टवेयर के लिए। तो ठीक है, अपन ने डेवलपमेंट मशीन लेकर नेक्स्ट पे क्लिक कर दिया। तो नेक्स्ट ऑप्शन कह रहा है कि सब आप MySQL server से जब कनेक्ट करेगा आपका क्लाइंट, वो किसके तहत करेगा, TCP/IP के जरिए करेगा, नेम्ड पाइप के जरिए करेगा, शेयर्ड मेमोरी के तहत करेगा। तो अपन TCP/IP ही प्रेफर करते हैं। अगर नेम्ड पाइप और शेयर्ड मेमोरी करूंगा तो मुझे पाइप का नाम भी बताना पड़ेगा कि किस पाइप के जरिए मेरा क्लाइंट सर्वर से कनेक्ट होगा। शेयर्ड मेमोरी है तो मेरे को उसका भी शेयर्ड मेमोरी का नाम देना पड़ेगा। और TCP/IP जब आप करते हो तो इसका मतलब अगर नेट से मैं आपको रिमोट, जहाँ पे मेरी वेबसाइट होस्टेड है, रिमोट से कनेक्ट करना चाहूँगा तो उसका आईपी एड्रेस डाल दूंगा, और अदरवाइज तो लोकल होस्ट भी चलता है। लोकल होस्ट का मतलब है मैं, मेरा MySQL server इसी मशीन में इंस्टॉल्ड है, तो ये अपना by default check box selected होता है। और पोर्ट नंबर्स का यूजुअली डबल थ्री जीरो सिक्स ही होता है।
जिसके तहत MySQL कनेक्ट करता है आपके क्लाइंट को, ठीक है। और इसके अलावा आपको ये तो रहे अपने ये ऑप्शंस। एडवांस कॉन्फ़िगरेशन भी एक ऑप्शन है जो आपको ऑप्शन देता है कि भाई आपके जो लॉग्स हैं, लॉग्स यानी query log, error log, general log, binary log, इनके पाथ बताओ, पाथ की सेटिंग बताओ। तो ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो उसको सिलेक्ट करें, चाहे तो नहीं करें। आपने जैसे ही नेक्स्ट क्लिक करोगे, जो डिफॉल्ट लेके ही अपन आगे बढ़ रहे हैं, जैसे आप नेक्स्ट पे क्लिक करोगे तो जो नेक्स्ट विंडो है वो है अकाउंट्स एंड रोल्स की। इसमें आपको सबसे इंपॉर्टेंट बात है, ये रूट का पासवर्ड आपको डालना पड़ेगा, क्योंकि रूट एक सेंसिटिव है, एडमिनिस्ट्रेटिव होता है, जो डिफ़ॉल्ट यूज़र होता है और इसके ऊपर सारे राइट्स होते हैं, वो कुछ भी कर सकता है MySQL पे, यूज़र भी क्रिएट कर सकता है, यूज़र के परमिशन भी हटा सकता है। तो आप इधर डालेंगे दोनों पे पासवर्ड, MySQL रूट पासवर्ड और रिपीट पासवर्ड में सेम डालेंगे। ये कोशिश करें स्ट्रॉन्ग डालिएगा, स्ट्रॉन्ग का मतलब उसमें अपर एंड लोअर केस डालें, न्यूमेरिकल डालें और कुछ स्पेशल सिंबल्स, डॉलर वगैरह, हैश वगैरह ऐसे कुछ डालें तो ये स्ट्रॉन्ग कहलाता है यूजुअली, और कम से कम सिक्स डिजिट्स का या कैरेक्टर्स का तो हो ही हो। एनीवे anyway, मैंने अपने हिसाब से डाल दिया, ये भी मेरा जो पासवर्ड वीक बता रहा है, हो सकता है मैंने स्पेशल सिंबल नहीं डाले इसमें, अपर केस, लोअर केस और न्यूमेरिकल्स तो डाली है मैंने। एनीवे anyway, मैं आगे चलता हूँ। और एक ये और है कि इसमें आप कोई यूज़र अकाउंट भी क्रिएट कर सकते हैं। वो इसलिए ज़रूरी है क्योंकि अगर आप चाहें रूट का आपने पासवर्ड भूल गए तो आपको पूरा MySQL वापस री इंस्टॉल करना पड़ेगा, क्योंकि ऑब्वियसली आपके पास कोई तरीका नहीं है उसका पासवर्ड निकालने का। लेकिन अगर आप कोई दूसरा यूज़र भी क्रिएट करते हैं जिसका राइट्स, जिसके प्रिविलेजेस रूट के बराबर ही हैं, तो आप उस यूज़र से लॉगिन करके रूट का पासवर्ड चेंज कर सकते हैं। तो एक अपन चाहेंगे कि यूज़र भी क्रिएट करें। जब आप ऐड यूज़र पर क्लिक करोगे तो ऐसी स्क्रीन मिलेगी जो कहेगा यूज़र का नाम बताओ, बताओ उसका रोल क्या हो, यानी वो किस के, मतलब देखिए काफ़ी रोल्स होते हैं और उस रोल्स के हर रोल की अलग अलग परमिशन होती हैं। तो मैंने उसको रोल दिया एडमिन वाला, इक्वल टू रूट होता है, है ना, एडमिनिस्ट्रेटर रोल है ना, और फिर उसका पासवर्ड और कंफर्म पासवर्ड डाल दिया। जैसे मैं ओके करूंगा तो ये मेरा जो यूज़र है बिंटू, ये भी यहाँ इस लाइन में आ जाएगा, MySQL यूज़र अकाउंट्स की लिस्ट में आ जाएगा, ठीक है। तो रूट पासवर्ड और ये देने के बाद जब आप नेक्स्ट करते हैं तो एक ऐसी स्क्रीन आएगी। ये कह रहा है कि मैं ऐसा है MySQL को एज अ सर्विस configure कर दूं। इसका मतलब ये कि जब आप कंप्यूटर ऑन करोगे तो जो सर्विस होती है, विंडोज सर्विस होती है, वो ऑटो रन करना शुरू हो जाती है। तो इसमें आपका MySQL भी ऑटोमेटिकली रन हो जाएगा। तो अपन इनको ये डिफॉल्ट ही ऑप्शन है कि भाई इसको अपन MySQL server को मैं एज अ सर्विस मान रहा हूँ और मानूँ या नहीं मानूँ, या और उसको जब मैं रन करूँ तो कंप्यूटर जब स्टार्ट हो तो MySQL server को भी स्टार्ट कर दूँगा। तो ये कुछ ऑप्शन हैं जो डिफॉल्ट ऑन मिलेंगे आपको। तो आप इसको ऐसे ही ऑप्शन रहने दें, आप MySQL को एज अ सर्विस ही ऑन हो जाने दो। उससे क्या होगा, जब आप कंप्यूटर ऑन करेंगे तो आपका MySQL server भी ऑटोमेटिकली रन हो जाएगा, आप सीधा काम करना शुरू करो उस पर, ठीक है। अच्छा, विंडोज जो सर्विस आप चलाओगे वो किसके तहत रन करोगे? जो यूज़र जो सिस्टम इसको चलाता है, स्टैंडर्ड जो सिस्टम अकाउंट यूज़र है उसके तहत, या कोई पर्टिकुलर यूज़र के जरिए ही MySQL ऑटोमेटिकली रन हो। तो आप अगर आप कस्टम यूज़र करते हैं तो ध्यान रखना उसको सारे प्रिविलेजेस हों विंडोज़ में लॉगिन होने के, अदरवाइज वो MySQL as a service run ही नहीं करेगा। तो अपन डिफ़ॉल्ट स्टैंडर्ड सिस्टम अकाउंट ही रखते हैं, यानी जब जो सिस्टम जो यूजुअली सिस्टम को ऑन करता है उसके तहत जो वो आदमी जैसे वो लॉगिन करेगा, जो भी यूजुअली इस सिस्टम को लॉगिन करता है, तो ऑटोमेटिकली विंडो MySQL जो है as a window service start हो जाएगा, ठीक है ना। इसका मतलब ये है। अब उसके बाद ये एक सिंपल सा एक फाइनल लिस्ट दे रहा है कि साहब ये चेकलिस्ट है, मैं ये सारी चीज़ें करूँगा, ठीक है, और ये एक एक करता चला जाएगा। ये एक तरीके लॉग बुक है, या आप कह सकते हो भाई मैं सर्वर को स्टॉप कर रहा हूँ, फिर कन्फिगरेशन फाइल के अंदर लिख रहा हूँ जो भी आपने कन्फिगरेशन सेटिंग क्लिक की है उसके हिसाब से, फिर फायरवॉल को अपडेट कर रहा हूँ वगैरह वगैरह। तो ये बता रहा है कि साहब मैं ये काम करूँगा आपके सीक्वल SQL server को कॉन्फ़िगर करने के लिए। लास्ट में जब ये हो जाएगा आप फिनिश पे क्लिक कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे MySQL server खत्म नहीं हुआ। आपको याद है इसने कहा था मैं दो चीज़ें कॉन्फ़िगर करूँगा, एक तो MySQL server और एक सैम्पल्स एंड एग्जाम्पल्स। हालांकि सैम्पल्स एंड एग्जाम्पल्स में इतना इंपॉर्टेंट नहीं है हमारे लिए, लेकिन स्टिल ये जो नेक्स्ट स्क्रीन है उसमें आपको ये कहेगा कि मैं सैम्पल एंड एग्जाम्पल्स को कॉन्फ़िगर कर रहा हूँ, तो आपको बस डिफॉल्ट ऑप्शन सेलेक्ट रख के नेक्स्ट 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 क्लिक करते जाना और कुछ नहीं करना। हाँ, एक आध जगह पे ये आपसे रूट का पासवर्ड मांग सकता है, तो वो आप रूट का पासवर्ड जो भी आपने डाला था दो स्क्रीन पहले उस पर आप वो डाल देना और फाइनली आप फिनिश पे क्लिक कर देना, ठीक है। और ये ध्यान रखना जब आप फिनिश पे क्लिक करेंगे तो ये ऑप्शन आपका ये MySQL workbench auto run करने का ऑप्शन सिलेक्टेड होता है। इसको जैसे आप फिनिश करेंगे तो MySQL Workbench, जिसका मैं tutorial नेक्स्ट लेक्चर में है मेरा, उसके तहत मैं वो एग्जीक्यूट हो जाएगा ऑटोमेटिकली। तो मैं अपना database टेबल्स बना सकता हूँ, टेबल्स क्रिएट कर सकता हूँ, यूज़र क्रिएट कर सकता हूँ वगैरह वगैरह, ये सारे मैं काम कर सकता हूँ। तो इसके ज़रिए ये सारा जो स्क्रीन है इससे आप आराम से आपका MySQL install कर सकते हैं। आपको कभी भी कोई भी SQL में प्रॉब्लम आए तो आप मेरे को B M Harwani at Yahoo dot com पर मेल कर सकते हैं। Have a nice day, thank you.